भोजन करना, दुकान जाना, बैपार करना, कमाना, परिश्रम तो एक स्वान भी करता है, परिश्रम तो एक पशू भी करता है, परिश्रम तो एक पक्छी भी करता है, जाता है, उड़ता है, तिन का ढून कर लाता है, एक अन्न का भाग ढून कर लाता है, पर परिश्रम के साथ में कोई कर्म अपने जीवन में ऐसा करते जाना कि जिन्दगी भर आपको लोग याद करें कि इसने आकर मर्तियों लोग में कोई कर्म अच्छा करा कोई कर्म अपनी जिन्दगी में ऐसा करकर जाना कि दुनिया के लोगों को एक प्रेंडा मिल जा रावन भी था रावन भी ब्राम्मन था और परशुराम भगवान भी ब्राम्मन थे थोड़ा द्यान देना रामन भी ब्रामन है पर्शुराम भगवान भी ब्रामन है दोनों की कर्म अलग अलग हो गए रामन ने एसा कर्म कर दिया कि चोरहे चोरहे पर दस्यरे के दिन जलाया जाता है और पर्शुराम भगवान ने एसा काम कर दिया कि मंदिरों में बेट कर पुजा रहे हैं यह कर्म क की प्धानता है अत बुरे करम कर बंदे बरना पचताएगा बगवान की आकों से तू बच नहीं पाएगा तू बच नहीं पाएगा हाड है हरेह। हराग हमको पुझवा देते हैं के राह्मन कर्म विकर कर दिया था प्रहमन और कर्म बुरा कर गया इसलिए चोराहे चोराहे पर दर्शिय के दिन जलाया जाता है पर शुराम भगवान भी ब्रहमन है पर उन्होंने पिता का कहना माता का शीष भी काठ दिया पर पिता ने कहा मैं परसन नहूं मांग ले tok चाहिए और अपनी माता को वाप्स जीवित मांग लिया वो परशूराम भगवान है… हमारी जो पहचान है, हमारी जो पहचान है वो सबसे जादा पहचान है हमारे करम से हमारे परिष्रम से हैं भारत की भूमी की सबसे बड़ी पहचान है कि यहां का व्यक्ति हिम्मत नहीं हारता है भारत की भूमी पर जिसका जनम हुआ है वो कभी हिम्मत नहीं हारता है वो आगे बढ़ता चले जाता है और कुछ ना कुछ नया करने का प्रयास करता रहता है यह भारत की भूमी की प्रबलता है मरतिव लोक में अगर जनम मिला है भारत की भूमी पर जनम मिला है हम इस भूमी पर अगर जनम लिये हैं तो अपने जीवन में एक चीज का स्मरण जरूर रखें कि अपने कर्मों को स्रिष्ट बनाने का प्रयास करें कि आप जिस पत्र बेठे हो आप जिस पृतिष्ठा पर बेठे हो आप किसी भी जगह पर आपका जॉब हो नोकरी हो आपका पद हो पृतिष्ठा हो ये सब एक समय की सीमा में रहता है पर जब समय चले जाता है उसके पाथ संसारिक जीवों से फिर संबंद बनता है कुछ कर्म अपने जीवन में अच्छा करने का प्रयास्व है माराज कि बैंक में पैसे जमा करने की एक लिमिट होती है एक दिन में इतना जमा होगा एक दिन में इतना निकाला जाएगा एक दिन में इतना दिया जाएगा एक दिन में इतना लिया जाएगा कि बैंक में पैसा जमा करने की एक लिमिट होती है रास्ते पर गाड़ी चलाने की भी एक speed की limit होती है कि इतनी speed से ज़्यादा ना चलाएं 80 की, 100 की, 70 की 60 की, 40 की 50 की, उसकी भी एक limit बन दी गई है उसकी भी एक limit बन दी गई है बेंक में पैसा जमा करने की limit है गाड़ी रोड पर चला रहे हो तो उसकी गती की speed की भी एक limit है परिक्षा देने के लिए परिक्षा क्यों हाल में बेठे हो परिक्षा देने के लिए परिक्षा क्यों हाल में विराजमान हो तो लिखने की भी एक limit है कि इतने समय तक आपको इतने question हल करना है समय की limit है बेंक में पैसा जमा करने की बेंक से पेशा निकालने की लिमिट होती है रोड पर गाड़ी चलने की गती सीमा स्पीट की लिमिट होती है परिक्षाहल में लिखने की भी एक समय की लिमिट होती है पर शू महापुरान की कथा करती है भजन सत्संग संकीरतन कथा की कोई लिमिट नहीं होती उसको करते रहन है बगवान की करफा कि बंद उठाथ की कोई लिमित नहीं है ग्राइद के बजन की कोई लिमित नहीं है। और बगवान के सत्संब की खथा की किर्तन की इस्मर्ण कि भक्ति की कोई limit नहीं होती उसी तरह मेरे बोले नात की कृपा की भी कोई लिमिट नहीं होती वो कितना दे देता है कितना प्रदान पर देता है उसकी कोई लिमिट नहीं है खाली न जाता कोई दर से तुम्हारे मैं भी खड़ा हूं ननी बाहे पसारे अपने रए से लगालो गिरा जा रहा हूं उठालो उठालो प्रभू अपने दर से अब तो न टालो गिरी जा रही हूं हुए त करूना की कोई लिमेट नहीं बगवान की उद्वारता की कोई लिमेट नहीं उसकी कрипा की कोई लिमिट नहीं होती है आप जितना बजन करोगे आप जितना इस्मरण करोगे कल एक माता जी को बील चेहर पर लेकर यहां आये थे कथा में कि उसका फोटो कि सुनील याशीज के पास में होगा यह बख से चालू करना बख से बढ़ाओ इनकी स्पिट प्रेशर बढ़ाई यह थोड़ा समाइक का कि उसका फोटो आशीज जी या सुनील जी के पास में होगा तो वील चेहर पर उसको लेकर आए पिर यहां से जहां हम ठेड़े हैं वहां पर उनको मिलवाया तो बताया कि सत्रा साल से घर के कमरे में पड़ी होई थी और पलंग पर पड़ी होई थी सत्रा साल कि सत्रा साल के बाद पहली बार घर से बाहर निकल कर स्यों महापुराण की कथा तक आई कि सत्रा वर्ष के वाद का योग लगा है सत्रा साल के बाद वो बाबा के चरणों में आप पहुची है कि एक पर महापुराण की कथा की फिर वही चरीतर संद में आ रहा है कि बैंक में पैसा जमा करने की लिमिट हो सकती है रोड पर चलने की गती की लिमिट हो सकती है परिक्चा हॉल में पेपर देने के समय की लिमिट हो सकती है पर मेरे भगवान शंकर की कृपा करने की कोई लिमिट नहीं होती है उसकी कोई लिमिट नहीं और यह उसकी करुणा बिना नहीं हो सकता यह उसकी कृपा बिना नहीं हो सकता यह उसकी दया बिना नहीं हो सकता जितने भी शुरोता भाई बहनिस कथा को सुन रहे हैं रोट पर बेटकर दुकानों में बेटकर इस पूरे प्रागन्ने में बेटकर लाखो लाखो की संख्या में आप लोग पहुचे हुए हैं पूरे उजेनी में कुम्बसा ना जा रहा है इतनी भारी संख्या में आप लोग पहुचे हैं तो एक विश्वास लेकर पहुचे हैं और मेरा वाबा आपके इस विश्वास को तोड़ेगा नहीं खाली जोली को भर तरही वेज़ेगा ये निश्य किता है कि छोड़ेगा निए थोड़ा देर लग सकती है फाइल अगर मोटी है तो थोड़ा समय लग सकता है दुख यदिभारी है तकलीफ यदिभारी है कश्ट यदिभारी है तो थोड़ा समय लग सकता है पर समहल लेगा वो उसकी कृपा की कोई लिमिट नहीं उसकी करुणा की कोई लिमिट नहीं उसकी दया की कोई लिमिट नहीं आप कई लोग करते हैं हम भगवान का बजन करते हैं कई लोग करते हैं भगवान का नाम जाप करते हैं हम कई लोग करते हैं भगवान का गुणगान करते हैं भगवान का इस्मर्ण करते हैं भगवान का किर्टन करते हैं भगवान का मंतर जाप करते हैं भगवान के पाठ को कर किसी की सामर्थता नहीं है कि आप भगवान का भजन कर सको किसी की सामर्थता नहीं कि आप भगवान की कथा सुन सको किसी की सामर्थता नहीं कि आप भगवान के मंदिर जा सको किसी की सामर्थता नहीं कि आप भगवान का गुणगान कर सको यह तो महादेव आपके भीतर कर रहे हो भजन कर रहे हो किरतन कर रहे हो मंत्र जाप कर रहे हो किसी किसा मर्थता तब तपाती धूब रात होते होते तेज हवा फिर बिजली का कड़कना बादल का गरजना और उसी बीच में उज्जेन के एक एक घर से आकर कोई बिस्कूट कोई दैवड़ा कोई हलुआ कोई पूड़ी कोई खिचड़ी कोई आश्किरीम इत्ता तो कोई साधी में भी जावे ना तो छोरी वाला भी समान नीं करे रहे दादा दित्ता है शिव भक्तों का आदर समान सत्कार उज्जेन के इन सेठों ने और उज्जेन ने प्रेम से किया है बहुत साथ बाद कि रात को मेरा उज्जेन के निवासियों से निवेदन है दिन में आपको लगता है कि हमारी गाड़ी नहीं आ सकती दिन में आपको लगता है कि इती दूर कैसे जाओं कैसे पहुचूं मेरा निवेदन है इन भक्तों का दर्शन दूसरी बार नहीं मिलेगा जो इतना विश्वास लेकर आए हैं राथ को भी आकर कर सकते लिए ग्जिका और है इसलों रॉप गूमी पर यह लाखो लोग बेट कर लाखो बष्ट बेटकर एक साथ भगवान शंकर के मंतर जांपगो कर रहे हैं है इतने भक्त एक साथ बेटकर इतने भक्त एक साथ बेटकर भगवान का गुणगान कर रहे हैं भगवान का इस्मर्ण कर रहे हैं भगवान की विरल वक्ति को धारण कर रहे हैं पंचाक्षर मंत्र शड़ाक्षर मंत्र याश्री शिवाय नमस्तु भ्यम बोल रहे है इतने इतने लोग एक साथ बोल रहे हैं तो यह भूमी जहां श्युमाहपुराण की कथा हो रही है पहले से ही पवित्र है क्योंकि अंकर शंकर की महांकालिश्वर की रजपर है और भगवान का भजन करकर और पुर्णमाय और प्रवल होती ही चलिए सब्सक्रिजस्क और जिस कथा मैं हम सफी माता की माता प्रसुती के पुरे जीवन चरीत्र को श्रवन करेंगी माता प्रसुती का जीवन और माता प्रसुती ने भगवन शिव की अराधना कैसे करी माता प्रसुती ने इसा कौन सब पुन ने प्रक्त कर रहा था जो शंकर भगवन की अर्धांगनी माता सती को अपने गर्म में धारण कर रहा जिस नारी के 25-25 वर्ष तक संतान नहीं होती है जिस नारी के 28 साल तक संतान नहीं होती जिस नारी के 30 वर्ष तक संतान नहीं होती वो माता सती की मा प्रसुती का इस्मर्ण करकर संकर भगवन को वो कौन सी समगरी चड़ा दे कि 30 वर्ष बाद भी संतान का सुक उसको प्राप् वो माता प्रसुती का चरीत आज भी हॉस्पिटिल में जहां बच्चा जनम लेता है उस कच्छ का नाम माता सती की माता के नाम से रखा जाता है प्रसुती कच्छ दक्छ परजापती की पत्नी के नाम से रखा जाता है प्रसुती कच्छ अखिरेसक क्या था माताप्रसुती के जीवन में 38 साल हो गए 42 साल हो गए शाजी का संबंद ही नहीं हो रहा तो माताप्रसुती का चरीत्र आप जिस भूमी पर आप कथा सुन रहे हैं जिस भूमी पर बगवान का बजन कर रहे हैं परमात्मा के बजन करने की परमात्मा के मंतर जाप करने की परमात्मा के कीरतन करने की परमात्मा के नामिस्तमरण करने की कोई लिमिक नहीं है इसकी कोई लिमिट नहीं क्या करेगी मंदिर जाकर क्यों जाना मंदिर में पर उससे कह देना भजन की कोई लिमिट नहीं जितना जितना सोने को तपाया जाता है जितना जितना सोने को गरम किया जाता है उसमें निखार आते चले जाता है उसी तरह जितना जितना आप भगवा अपने ध्यान में रख लो कि शंकर का मंदिर शंकर का शिवालय जहां शंकर का शिवलिंग रहता है शिवालय रहता है शिवजी महराज जहां पर विराजमान रहते हैं वो इस्थान पारसमनी है और अपन लोहे का तुकडा है जितनी बार पारसमनी के पास जाकर चिपकेंगे पूटना सोना बनते चले जाएंगे यह निश्यत है करीव NO recording ये लोहे का स्चरेर काम लोगि आसकती वासना त्रिषना मोहों प्रपंच में भसा हुआ ये शरीर उतना में खरता चले जाएंगे उतना और पाप करते करते मनुष्य ठक जाता है बच्पन से लेकर मरने तक की अवस्था में भी वह जूट बोलता रहता चल करता रहता एक दूसरे को नीचा दिखाने का प्रयास करता रहता एक दूसरे को अप्षब्द कहता रहता एक दूसरे को ताना देता रहता एक दूसरे को गाली देता रहता है बच्छपन से लेकर मर्त्यू की सईया पर पड़ा है सम्शान जाने की कपार पर पड़ा हुआ है पलंग पर पड़ा हुआ है तब तक भी वो छल करते रहता ह मनुष्य पाप करते करते नहीं ठकता और मेरा महाकाल राजा माप करते करते नहीं ठकता यह पाप करते रहे वो माप करता आपकी मेहनत आपका परिश्रम आपको आपके मंजिल पहुचा देता है अभी परसों के दिन हम महापूर जी के साथ हनमान जी के मंदिर गए थे हनमान जेंती पर तो वो बताते हुए ले जा रहे थे उनके साथ वाला बोला कि यह चोटी सी जो पान की दुकाने यह महापूर इस दुकान पर बेटे थे हमने उस दुकान को देखा तो जरा सी गुम थी है जरा सी हमारे मन में आया कि अगर महाकाल बाबा ने आपको किसी स्थान तक पहुचाया है महाकाल बाबा ने आपको अगर कोई पद दिया है इस पान की दुकान से उठाकर किसी सिंगासन तक अग लोग कि सेवा के लिए उठाया चोटी सी जगह से उठाकर अगर बड़े स्थान तक कोई पहुचा दे तो उसको यह अहम नहीं आना चाहिए अपने को कि हमें यहां तक पोज गया ना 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 उसकी करपा ने उसकी करुणा ने उसने हाथ पकड़ा जो जल चड़ाया उसने सब्सक्राइब Θधा कर को क्या देता है लोग करते हैं भगवान शीब करता चरपिकमा पुराण की क अठाक करती है वोच रहा है कोई लिमेट नहीं होती वो कभ ख़िपा कर देंक लगाहिता कर देंक असल्यता कर देंकर तक बुसकी रपा बरसरा त-'श बश्वास के साथ में कथा कूल रहे हैं अब भरोसे के साथ कथा का समर्ण कर लेगा अब हरोसे के साथ कथा को सुन्ने बैठें और जितने बरुसे के साथ आप सुनोगे जितने विश्वास के साथ आप उसको श्रवन करोगे उतने विश्वास के साथ वो आपकी जोली भरने के लिए आतू रहे। पाप करते-करते मनुष्य नहीं ठकता और करपा करते-करते मेरा काल अदिपती महाकाल नहीं कितना पाप कर रहे हैं कि जितने अवंतिकापुर के निवासीं है जितने उज्जेन के निवासीं है इनको हमारी एक बात से बुरा लग सकता है लग जाए दूसरी बाद तुम नहीं बुलाना भले तुम नहीं बुलाओगे चलेगा मेरा महाकल हमें बुलाएगा इनिश्चित अवंति का पुर्वासियों को काशी में रहने वालों को सोमनात में रहने वालों को ओमकारिश्वर में रहने वालों को मलिकरजुन में रहने वालों को केडारिश्वर मे रहने वालों को बेद्धनात में रहने वालों को नागिश्वर में रहने वालों को जितने जितने रामेश्वर में रहने वाले जितने हमारे जोतिलिंग हैं इन जोतिलिंग में जितने लोग निमास करते हैं अपना घर बना कर रहते हैं अपना वेपार करते हैं वो चाहिए कि किसी वर्ण का हो किसी समाच का हो किसी भी धर्म का हो अगर वो किसी तीर्थ में निवास कर रहा है तो उस तीर्थ का जो भगवान है उस तीर्थ का जो देवता है उस तीर्थ के देवता का भले वो दर्शन करने ना जाए पर तो उसके शिखर का दर्शन प्रती दिन करना चाह मंदिर में भीड़े हम नहीं जाएंगे आज सिवरात्री है आज नाक बंचनी है आज ये सावन का महीना है अरे कमाएं कि मंदिर जाएं मंदिर में भीड़े हम नहीं जाएंगे पत्नी के रही भीड़े हम नहीं जाएंगे बच्चे करें भीड़े हम नहीं जाएंगे घर में अवांति का पुरी में निवास करने वाले के घर में ये नियम होना चाहिए कि प्रती दिन हम रोज पाप करते हैं दुनिया का व्यक्ति किसी दूसरी जगा पर जूट और पाप करता है तो उसको भोगना पड़ता है तीरत में रेकर अगर हम थोड़ा पाप करेंगे तो हमें भोगना भी बड़ा पड़ेगा केवल एक महादेव का दर्शन करकर चाहते शिखर का दर्शन करकर हमारा पूरा पाप उसी दिन दुन जाता है किया física । व्योग्म है कि य। उसी तरह रोज शिखर का दर्शन जरूरी है ज नहीं नहीं है कि दुकान आदर घर का यदी एक व्यक्ति भी जिस जिस तीर्थ में रहता है उस तीर्थ का जो मालिक उसकी रोड के सामने से भी अगर घर का कोई व्यक्ति निकल कर चले जाएं तो जो भक्त चलते हैं ना उनके चरन की रजबी उसके कपड़े से अगर चुकर चली जाएगी तो उसका अग्रश्रबन करने के लिए आते हैं पंडाल में रहते हैं आप लोग उन तो देखे होंगे कोई नोइडा कथा में आया कोई कहीं आया कोई कहीं आया जहां लोग कथा सुनने आते हैं वहां परभूमी पर दरी विछ्था और केवल हम ये नहीं कहेंगे कि यहां पंडृल में जितने लोग रे रहा हैं ये बाहर के नहीं है उजयन की, माताएं भी उजयन के लोग भी अपने घरसे साथ दिन के दरी, बिस्तर, कपड़े लेकर यहां पंडाल में सो रही हैं क्योंकि उनको मालूम है वो जेन के लोग भी इस पंडाल के अंदर पड़े हैं उनके बच्चे फोन लगा कर करते हैं ममी भीड़ बहुते बापी सजाओ नाई नाई मुझे यहां रहना है तो तु गई क्यों ममी ने फोन लगा कर कर दिया मुझे मालूम था सब दूर से रोड बंद हो जाएगा बार बार इतनी दूर तो छोड़ने भी नहीं आएगा इसलिए मैंने दरी कम्मल सब लेके आ गई साथ दिन पड़ी ने कथा सुनी बस यह आना जाए और जो मेडम होन थी कि वो बाद में आती है और पीछे जगड़ा करती है जित्ती मेडम है बाद में आती है लिपेपर ठिपकी लगाने के लिए और पीछे आके जगड़ा करती हैं हमें जाने दो तुम हमें पचानते नहीं हो हमें नहीं जानते उनसे उनको यह अंदा जा नहीं है कि यहां के लोग आपको जाने ना जाने और वो आपको देख रहा और वो जानता है अच्छे से सै उसको मादोगा हुआ ए पड़ा सी ओर्वाला महाराज बुरा जरूर है बोलने में थोड़ा सा कमी नहीं रखते हमारी मावी हमसे कहती है थोड़ा सा अंट्रोल में बोला करो eremy है प्रम regain म pom c'taj22 जनम उसंहें दिया है उसका दिया खा रहा हूं इनका दिया नहीं खा रहा हूं इसलिए बोलने में पीछे नहीं हटो एszके कर पाब पोजोरग-बुजोरग माताइं बैठी रेश levar नमान यह अवंति का पुरी है अवंति का पुरी लोग कते हैं उज्जेन के लोग यह उज्जेन के लोग दिन भर वेवपार में लगे रहते हैं यह उज्जेन के एक एक कपड़ा वेपारी भी पीट पर पानी की टंकी को बांध कर तांबे का लोटा हाथ में लेकर लोगों को पानी फिलाता फिर रहा है यह उज्जेन ही है यह वंती का पुरी है कि इसलिए किसी कथा में रातरी के समय पर आकर किसी नहीं दईवड़ा नहीं खिलाया पर यह जो उज्जेन की कथा है आधि वात को टंकी सिंटेक्स की भरके दईवड़ा आलू बड़ा, खिचडी, आइस कीरिम, कोल्डरिंग की बोटल, बिस्कूट, हलुआ, लोकी का, गजब, और कहे लोकी के हलुए में जित्ती लोकी कम उत्ती काजु जादा, गजब, पोहा, चाय, चिप्स, वेपर्स, कुरकुरे, अरे धन्य है रे, उजजेन वालो दिल लूट लिया तुम्हें, तो गजब, गजब, ये धन्यता है आपकी, ये पहचान है मेरे मालवा की, और इसी पहचान को बरकरार रखना है हमके, इसी पहचान को, अरे अरे गजब, अरे गजब, वे अंधन्य वाला महकाल की नंगरी में आने वाला महकाल का मेहमां नहीं है, अरे अरे ये पहचान कोérique मैं आणे वाला हम्हेन, किया राद्री को माता है है नाचिना है कि बोलो दodzi जी जी आनन्द है खूब भजन खूब कीर्टन आग लगे बस्ती में अपन रव मस्ती में क्या नहीं का इसी फ़ानन्द करते हैं इसी फ़ानन्द करते हैं अधन्यवाद प्रशासन के अधिकारियों को कल तेज हवा चली और पूरे प्रशासन के अधिकारी चाहे वो कलेक्टर सरहों चाहे स्पीटी एसपी एसदी अम्ति आई अधिक जित्ते भी थे सब जैसे तेज हवा चलने लगी पूरा प्रशासन का एक जितने अधिकारी थे सवातर खड़े हो गये धन्यवाद पूरी प्रशासन को बहुत बहुत बजन का कीड़तन का एक आनंग है सुक यह नहीं कि प्रकाजी लगे हैं या महापोर्जी लगे हैं तो अपन क्यों लगे नहीं इनके सब साथ में मिलकर चलो इसमरण वक्ति का यही वाई है अगर हम उज्जेन में निवास कर रहे हैं महाकाल के दर्शन के लिए भी नहीं ज जा सकते महाकाल के दर्वाजे तक भी नहीं जा सकते महाकाल का सिखर दर्शन भी करने नहीं जा सकते तो जिसकी नगरी में रहे हैं उस नगरी की भूमी पर जो संकर का मंदिर हो उस संकर के मंदिर तुमारे जो महले में गली में चुरहाई पर तुमारे नगर में हो उस संकर जाए करके मंदिर कभी शिखरदर्शन करोंगे तो महाकाल इसको सिह आर लेगा पाफ समाब ब्यक्ति पापरोज करता है प३र है पूरड म exam करना चाहिए और राप हम नामजाब snr करना काँई कपड़े पे चाहिग गिरिए एक महीने बाद धोना चाय का दाग चले जाएगा अरे बोलो जंद के बोलो नहीं जाएगा अपड़े पे चाय गिरी और तुरंट तो तुमने पानी का गिलांस में डुपकी लगा के और उसको जोड़दार दोली न तो पानी का दाग रहे जाएगा पर चाय का दाग नहीं जाए रहेगा चाय का दाग उसी समय छुट जाएगा कॉफी का दाग रह गया 15 दिन बाद धोना दाग रह जाएगा कोल ड्रिंग पी उसका दाग लग गया वो दाग भी रह जाएगा पर तुरंक सब्जी गिरी दोया चाई गिरी दोया, कौफी गिरी दोया, समान गिरा दोया, खीर गिरी दोया, अगर कुछ कपड़े पर गिरा और उसी समय धोलिया, तो वो दाग समाक तो हो जाता है, हम रोज जुड बोलते हैं, हम रोज पाप करते हैं, हम रोज कपट करते हैं, तो हमें रोज भजन करना चाह हमारा पाप के हमको दहोना है यह नहीं अच जूट आज गोला जा अछ करी चाखरा परपंचाच करा और फिर बोले में तो शिवरदाक्तरी की शिवरदाक्तरी मंदिर जाती कि अब फिर किसी ने भजन गाया क्यों दीनानात वो बजन गया मेली चादरोड के केसे क्वारती हारे कि दूख के और और चृदy जाती कोई कर रही तिकर घरी तुर स्वेक्तरी में शनलर जाती कोई पर उसी दिन अगर धो लोगे तो दाग धुल जाएगा इससे लिए रोज जुट बोलते हो रोज पाप होता है मनुश्य शरीर से प्रती दिन पाप होता है श्रीमत भागवत में तो चार इस्थान पाप के बता दिये पहला जारू जाड़ू लगाते समय छोटे-छोटे जीव मर जाते हैं उसका पाप माते चड़ जाता है दूसरा अगनी जलाते समय छोटे-छोटे पतंगे जल जाते हैं उसका पाप माते चड़ जाता है तीसरा कपड़े दोते समय पानी भरते समय बरतन मांचते समय छोटे-छोटे जीव म गाद जरासी बात में हम जूट कर रहा है दुकान पर बेट North Iran एक किछी चार में बेच रहा है ये भी तो पाप ही है हम नित्फ परती पाप करमें जहूते नूब हुए है इसके मिसी साथ बेमानी कर दिकिसी किसी को अफशब्द कर दिया किसी को नीचा दिखा दिया रोच तो पाप कर रहे हैं तो हमें रोट प्रति दिन शूमाह पुरान की कत्था को सुनकर वह पांको दो देना चाहिए परति दिन रूट रोच रोज तो हाँ अरे बुजर्ण को बुजर्ण का माता है जो गाओं में रेती है रहाओ इत्वी इत्ति सम्हस्दा रहे कि ओ वो बहुत से के देती है बेटा कि बे लन के दोके रक्त दी जो हो तो बहु के मम्मी कलवी तो रोटी बनेगी तो रोज रोज बेलन काई कुछ रोणा आटा चिपक जाएगा तो रोटी फटी जाए आटा चिपक और बेलन से तुमने बेला और बेला तो रोटी बेकार होगी फिर वो बिलाए नहीं चकोटी नहीं दोके रखो तो चकोटी वो भटेगी नहीं रोज का रोज अगर दूद का बरतन धोकर रखोगे रोज का धोकर रखोगे तो उसमें रखने वाला रोज का दूद कभी भटेगा नहीं यह निश्यत है रोज दो पर हम नहीं दो तो बच्चों से का रोज श्रुजी के मंदिर जाओ बच्चों से का रोज एक लोटा जल चड़ाने जाओ बच्चों से का रोज भगवान संकर के मंदिर तक जा उसकी चोखर तक जा उसके दर्वाजे तक जा प्रती दिन जा सुनेगा वो दिल से जो भजन करते हैं भगवान संकर का दिल से जो गुणगान करते हैं दिल से जो इस्मर्ण करते हैं वो दिल से सुनता जाए सुनेगा ना परिवार के भरोसे हो, ना घर के भरोसे हो, ना परिवार के भरोसे हो, पारवति मैया, शिवजी के बजन में इतनी डूबी, इतनी डूबी, इतनी डूबी, कि शिव पर भरोसा अपका करते हैं और भरोसा भी कोई साधरन नहीं होता है कई लोग करते हैं कि हम महादेव के मंदिर जाते हैं हम शिवजी के मंदिर जाते हैं हम भगवान के मंदिर जाते हैं तो क्या भगवान हमको देखता है कि यह महापुरान की कथा करती है इतने लोग बेठे हुए आप किसी एक बेक्ती को थोड़ी देर तक देखते रहो देखते रहो देखते रहो देखते रहो वो एक बार नहीं देखेगा दो बार नहीं देखेगा तीन बार नहीं देखेगा चार बार नहीं देखेगा कुछ मत बोलो केवल देखते रहो कुछ क निखाइब एगि उसी तरह मंदिर जाते रहो जाते रहो आपकी निखाइब जाने है जाने चूकत तम एक नाए इक दिन उस हो आपकी देगर मिल जरूर जाएगी चा helping को भै दिया कितना डराया कितना डराया तो भी पार्वती जी मानी नहीं आखरी में शिव जी को माता पार्वती ने अपना बनाई कि समय आया कि उत्रक शड़ानंद कार्थी के जी का अवतार गंगा जी के जल से प्रागट्टता हो गई और स्थिदानन्र कार्फिके जी का उतार जब गंगाजी के जलत से प्राकुटता हूँ तारकसुर को मारना है यह तारकसुर कोई साधरन सा नहीं है हमारा पहले भी कथा में काज्पिर कर रहा है शिवजी का विरोध किसी से नहीं है शंकर भगवान का कोई दुश्मन नहीं है इंद्र के दुश्मन हो सकते हैं 33 तोटी देवी देवताओं के दुश्मन हो सकते हैं पर मेरे महादेव का कोई दुश्मन नहीं अंदक असूर। तारक असूर। भस्माशूर। जितने भी इन असूरों का संभाद निकल कर देखे एक-एक असूर की बात निकाल पढ़कर देखना एक एक ज्याधा दूर नहीं आपके पास में घीता प्रस गोरणकूरी एक पर्षु grips महापुर्ण की गत्ता हो तो उसको पढ़ा कर देखना की सीका विरोध महा गेव से नहीं एक है एद गी कृछimeter को फेर लोग कहेंगे कि घुरूजी आपटियों कि Sankara Bhagavanने उनके पूत्र ने तारका सुरकोमार दिया उन्हें असर्कों मार दिया उन्होंने उसको मार दिया उन्होंने उसको मार दिया इतनी कताँ आती है शिव महापुराण में राक्षसों के संगार की असुरों के संगार की फिर इन्हों ने क्यों मारा जब जब असुर आते हैं जब जब राक्षास बढ़ते हैं जब जब उपत्रों माच आते हैं यह सब घवराने लगते हैं और घवराते घवराते देवादी तो महादेव के पास चले जाते हैं महादेव करते हैं क्या चाहिए तुमको तब देवता करते हैं इन असुरों का संघार कर दीजिए इन असुरों का संघार कर दीजिए तब शिवजी करते हैं इनका मेर से विरोध नहीं मैं क्यों मारूं इनको तब देवता करते हैं आप से विरोध नहीं है पर हमसे तो है कि इंद्र का विरोध है क्योंकि इंद्र की सथा पाने के लिए आक्रमन करते हैं बेकुंट को पाने के लिए आक्रमन करते हैं एक अच्छे लोग को पाने के लिए असुर राक्षस आक्रमन करते हैं एक अच्छे लोग को पाने के और किसी राक्षत से कहा कि तुम भेकुंठ मत करो तुम बेकुंठ लोक पर आधार मनमत करो थम देकुंठ स scheint क्का मत करो तुम तो यह कां करो यहां प्रत्वी पर आउब के लास लोग भगवान संकर का के लास ले लो भगवान शिव का केलास धाम ले लो नहीं दे असूरों को राक्षसों को इंद्र लोग चाहिए बेकुंथ लोग चाहिए ब्रह्म लोग चाहिए और केलास धाम नहीं चाहिए कारण क्या इंद्र लोग मिल जाएगा तो सक्ता धारन करेंगे बेकुन्त लोक मिल गया तो सक्ता धारण करेंगे ब्रम्म लोक मिल गया तो सक्ता धारण करेंगे और अगर केलास धाम मिल गया तो मा सक्ता नहीं, मा केवल भजन हो पाता है भक्ती हो पाती और कुछ अच्छा केवल भजन होगा, केवल भक्ती होगी कोई राश्त्ता की बात कोई अन्य बात ना यहां तो केवल एक का में भगवान का भजन करो जितनी देर बेटे हो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जितनी देर बेटे हो पंचाक्षर मंत्र नमस्षिवाय जितनी देर बेटे हो शटाक्षर मंत्र ओम नमस्षिवाय जितनी देर भगोगान का जैघोश करते हैं, भजन करते हैं, किर्टन करते हैं, मंतर जाप करते हैं. कारण केवल एक है, इंधर लोक मिल गया, कोई इंदर का सिंगहसन मिलेगा. पर अधिपत्य उनको प्राप्त हो जाएगा. पर यदि केलास पर आक्रमन करा तो केलास तो वो भूमी है केलास वो जगा है केलास वो इस्थान है कि मरतिव लोग पर अगर अगर आक्रमन कर भी दिया और ये मिल भी गया तो इसमें केवल भजन हो सकता है भक्ती हो सकती है स्मर्ण हो सकता है कुछ अभी कि रावन अपना विमान लेकर जा रहा है और रावन अपना विमान लेकर जा रहा है उर विमान में बेट कर जा रामन इंद्र लोक्स निखलकर गया नाही रूका बैकुन्त लोक्स निखलकर जा रिमान रूका यॉडले अए लेडी चικό कि वैए यॉड़ी Lee दोुम्त मक निखलक रूके तके रामन की मान नही मैं रूका कि इंद्र लोग से निकल कर गया विमान कर रुका लहलोग से निकल कर गया रामान नहीं सिस्टा घुटा और रावन 11 जब गे 22 विद कर तयार नहीं हुआ और भूमी पर आकर गिर गये रहाधे जैसे जमीन ये उदर जाता क्यों नहीं के उपर से उड़ता क्योंётся आके ये केलाश के उपर से जा क्यों नहीं रहा है ये आगे क्यों नहीं बढ़ रहा है ये विमान आगे क्यों नहीं जा रहा है तब गुप्त चरो ने कहा इस केलाश पर देव अधिद्यों महादेव रहते हैं माता पार्वती जी के साथ रहते हैं इस केलाश पर भगवान शं और रावन ने कहा बिमान केलाज परवद पैसे नहीं जा सकता तो मैं केलास को उठा ऐूसी जा और पार्वति जी और वात है पार्वति जिक कर रही है रावण ने कहा है प्रवत को ऊठा कर कोने में रख देअ है ऱ्मैरे विमान आuden के सकति मेरे संकर भगवन कर यह सी निचे आतो रुक कि जा ओर जो संकर हम और अपना पाउ नीचे लटकाया और अंगूठा नीचे टिकाया रावन के दोनों हाथ परवत के नीचे दब गए इतने डवगए कि हिलने को तियार कि ऐ दिलने को तियार कि रावन का हाथ कैसे हिले कि यहाथ कैसे हिलेगा परवत का बजन लगा रावन चिंगाड़ पड़ा चिंगाड़ा इतनी तेज चिखार रामन की थी की इंद्र लोग गरून लोग बरून लोग बेकुन थे लोग ब्रह्म लोग पताल तलातल रसातल सब्सक्राइब तक्ते चिलाया हाथ परवत के नीचे था साथा निकल नहीं रहा था रामन का हाथ इतना भयंकर हाथ अपने गुप्तचरु से कहा कोई तो आओ आओ अवाज लगाई रामन ने चिंगारा चिलाया एक गुप्तचरु उसके पास में नहीं आए शुक होता है तो गुप्तचर भी तुमारे साथ होंगे सुख होगा तुमारे साथ में सब होंगे सुख होगा तुमारे साथ धेर खड़े होंगे सुख होगा प्रतिष्ठा होगी पद होगा सत्ता होगी पुर्सी होगी तुमारे साथ करोड़ों लोग खड़े मिलेंगे जैसे दुख हाया थोड़ा सा तुमारा काम बिगड़ा थ थोड़ी से थोड़ा सा तुम्हारा वस्प्रतिष्था नाम काम थोड़ा सा खतम हुआ कि तुम्हारे अपने भी तुम्हारा साथ छोड़ कर चले जाएंगे यह रामन की कता हुआ भाई रामन के लिए एक सब्द बोला जाता है विनाज काले विप्रित बुद्धी यह रामन के लिए एक सब्द बोला जाता है ता विद्वान सारे रेत पुरान शास्त्र पंठस्त थे नव उक्रह उसकी यह बंदे पड़े थे सोने का महल सोने की अटारी समुद्र के बीच में खुश्पक विमान उसके फास में था और बुद्धी कहां गई कोई पूछ रहा था गुरु जी यह बुद्धी क्यों बिगड़ जाती है हमने का ऐसा नहीं है कि बुद्धी कभी कभी बिगड़ती है जैसे नारी हिस्त्री रजस्वला धर्म में आती है रजो धर्म में आती है हिस्त्री साथ दिन तक काम नहीं करती है उसी तरह महीने में एक बार बुद्धी वी रजस्वला हो जाती है साथ दिन काम नहीं करती है केवल नारी रजस्वला धर्म में नहीं आती है, केवल इस्त्री रजो धर्म में नहीं होती है, मनुष्य की बुद्धी भी रजस्वला हो जाती है, साथ दिन नारी रजो धर्म में होती है, तो किसी बस्तू को हाथ नहीं लगाती, कोई अच्छा काम नहीं करती, शुबकारे म नहीं जाती उसी तरह जब मनुष्य की बुद्धी काम करना बंद कर दे गलत जगा पर जाने लगे बुद्धी काम करना बंद कर दे समझ लेना बिनास का समय आ रहा है तो रजो धर्मा गया बुद्धी में इसलिए साथ दिन तक इस्त्री कोई काम नहीं करती तो तुम भी कम स से कम पांच दिन साथ दिन ठंडे दिमाख से सोचना बुद्धी जब सही हो जाएगी अपने आप काम करना चलू कर देगी रजोधर्मस से आगए बुद्धी भी कि बहुत जल्दी में लिया गया निरने खरब हो जाता है बहुत जल्दी कि आज भोलना पड़ेगा हाँ भरो या ना भरो बोलता मैं तो अभी के अभी सुनके जुम्हा और एक दम चुटकी में तुरंत निरना लेने की तैयारी तो बिनास काले विप्रित बुद्धी तुम भी घर जाओ अराम से सोचो ये भी घर जाएं अराम से सोचें लड़की के ठीक है क्या लड़के के लिए लड़की ठीक है क्या परिवार हम दोनों के लिए ब्याई जी साब ठीक है क्या संदी जी एक दूसरे का अधर सतकार करने वाला है की नहीं सोचें कभी कभी बुद्धी वी रजस्वला हो जाती है गलत जगा पर चली जाती है गलत विवेक गल पंदर में जाकर बुद्धी बिगड़ गई राम राम कित्ता कीचड़ सरके रखा है पंडित जी थोड़ा ध्यान नी रख सकते तो तू क्या कर रही तू ध्यान रख रहे हैं तब पंडित करेंगे तो तुम क्या करोगे कि बुद्धी कहां गई थी लोटा भर के जल चड़ाने चड़ाना किसको था बोलो बोलो जम के बोलो जड़ा महादेव को और द्रश्टी कहां चली गई कि ता मंदिर में आ रहा है पर रत्ती भर का काम अब तु जल चड़ाने गई थी कि पंडित को देखकर ये देखने गई थी कि कित आरिया और किता खारी आ जोड़ा है अब भलो बिनास काले बोलो जम के बोल जड़ा बिगडेक की नीग मुझिए एक मिनिट में बुद्धि विगड़ घया आ पडोसी कि यहां फोर विलर गाड़ी आई उन्होंने तो पडोसन के नाते तुमको बुलाया अंटी नई गाड़ी आई है हमारा मन कर रहा है कि आप भी पूजन में सामील हो अंटी आके खड़ी तो हो गई पूजन भी हो रही पर अंदर से अंटी अब अंटी जाने कि वो अंटी के अंदर किती घंटी बच रही है कि इस्त्री रजस्वला धर्म में आती है नारी रजो धर्म में आती है साथ दिन तक बस्तु नहीं छूती काम नहीं करती यह नहीं करती वो जगा जाने लगे तो समझ लेना तुमारी बुद्धी रजो धर्म में आ गई है कोई भाल तुकी बात किसी से मत करो अगर लोग जबर्वस्ति तुमको गाली दें तो समझ लेना कि बुद्धी रजस्वला होने वाली है इसको गाली दे लें दो तुम साथ दिन ठंडे होके अराम से स्यूपुरान की कथा में देपालपूर चलो हो और है द्याख को कि एक सब्सक्राइब अर। बोले अक शब्द में कि अरफ एक शब्द भी वोस्ति तहीं बोले वहीं कित्ति तमारी बिगार्णने आया है रजो धर्म का समाएं बुद्धिक आ गया थोड़ा समन्न है चुपने ना साथ दिन निकाल देना ऐसे हाउसाः आँ हैं को तुमसे कित अपता हो जाएगी तब तुझे से देख लिए के दिना मैं तयार हो के तेरी दर्वाजी पैजा आँ पर बुद्धी जब रजस्वला होती है विवेक जब रजस्वला होता है गलत विचार गलत सोच गलत रश्टी कई लोगे से हैं मंदिर के अंदर प्रवेश्ट करने से पहले मंदिर की मूर्ती को नहिलाने से पहले मंदिर की अंदर दर्शन करने से पहले भी किसी किसी की बुद्धी में गलत गलत विचार आने लगते हैं पॉजेटिव नहीं नेगेटिव सोचने लगता है किसी किसी के साथ यह भी होता है जब हम भजन में मन लगाते हैं और मन नहीं लगपाता ना तो इसके लिए विश्यू יודע महा Quraan की कथको टीए केवल एक का भेल पत्री है इसके दोनों भाग में यह जू बेल पत्री है इसके दोनों भाग में लाल चंदन और ये जो डंडी है इसके पीछे चंदन की पीले चंदन की एक गोली पीले चंदन की एक गोली लगा लो या पीले चंदन में इस डंडी को भिंगा लो अशुक सुंदरी वाली जगा पर पती का मुँ जहां से पानी बह कर जा रहा है उदर और डंडी का मुख असुक सुंदर को समर्पित कर देता है मंदिर में जाने पर जिसके विवेक में गलत सोच जाती गलत बुद्ध्या जाती है गलत सपने दिखते रहते हैं गलत विचार आते रहते हैं दिन रांग पड़ती रहती है हर पर यह सूचता रहता है कि एक्सिडेंट ना हो जाए ऐसा लगता है इनके साथ कुछ गलत ना हो जाए उसको सोंबार की अश्टिमी के दिन एक बेलपत्र लाल चंदन दोनों पत्ती में पीछे फिला चंदन अशुक सुंदरी वाली जगा पर समर्पित कर देना चाहिए तो जिन्दगी में वो भय और गलत सोच समापत हो जाए दरश्टी में वो सोच आती ही नहीं मंठी गलत्विचा गलत सोच गलत दरश्टी गलत भाव प्रगट कव होता है भय कमाता है भय आने का खारण क्या है इस और कि वह और पेले वी कठा में काच्विर कर बहुत द्यां से समझना बारबर इस प्रसंग और时 और कठाऑं में नहीं आपाए आप द्यान से सुनिएगा ये शिवलिंग ये जलाधारी ये जलाधारी का जल बहने वाला इस्थान ये गोल जलाधारी है ये शिवलिंग रखा है ये जलाधारी अब कई लोग ऐसे होते हैं कि पंडी जी पूजन करा रहे हैं या कोई मालूम पड़े बहुत बड़ी जलाधारी है अब उज्जेन में आप दर्शन करेंगे तो शिवलिंग थोड़ा सा बीच मोता जलाधारी बहुत दूर होती है ऐसी बोल होती है अब आप लोग जब उजन करने बेटते हैं तो महाराच जी ने जैसे महादेव को चंदन लगाया और चंदन लगाकर हाथ में जल अब भाए मिटाता कोन है मानलो सपने गलत आ रहे हैं दृसरा एक पिरना हो जाए एक बार दुकान डाली दूसरी बार घाटा ना लग जाए पहले घाटा लग चुका है एक दुकान डाली थी वो नहीं चली दूसरी फिरना चलेगी तो क्या होगा जिसके मन में ऐसा विचा जला धारी पर जो सुक सुंदरी बनी है वहां बस इस तरह से उसको रख देना है जिंदगी में कभी भयाता ही नहीं है बहले कितनी भी तुमने सोच ली हो एक दुकान में घाटा लग भी गया तो दूसरी दुकान दम कर चलती ही है यह पती का नियम है पहले कोन से दिन करना जम के बोलो जम के दरा सौंबार की अश्ट में के उसका इसमर्ण हमारे को फल परदान कर देता है भजन में चित्त को रामाना और उसके साथ को पाना अपनी किस्मत का ताला अपनी किस्मत का ताला तुम खोलते चलो श्री शिवांए नमस तू भ्यम का जाप करें मैं वैंसे अपने दिल की बाथ करना जहां मोका मिल जा मफ बैठ जा है और बैठकर बावा से अपने दिल की बात कहो। दो दिन और बचे क डा के कल और परसो का बलभी कंग है ही एक बज civज दे चार वजे तक रहेगा पर परशो का खता का समय शुबरे नो वजे से बारा वजे तक रहेगा कि वी पर एक वजे ही रहे तो मुखा मिला है दिल से काऊ लिए इसे काई इसे के इस इस भी इस डूमस दो श्रीẫn स्जी श्रीज वाय नमस्तूरियं। श्री श्रिवार नमस्तुर्य। श्री श्रिवार नमस्तुर्य। श्री श्रिवार नमस्तुर्य। श्री श्रिवार नमस्तुर्य। श्री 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 श्रीवार नमस्तुर्य। समशान वास हमारा होला सब दुख काटो मारा हो होला सब दुख काटो मारा जब श्री शिवाय नमस्तु व्यम कहा जाता है दो छण के लिए हम मोन होते हैं तब उससे पंडाल में बेट कर ये बात कह देना शुपुराण के सामने कि मैं तेरे भरोसे पर शुपुराण की कथा कर रही है बरोसा नहीं तूटनाचाइब विश्वास डिगना नहीं चाहिए जब हमारा बरोसा विश्वास पका हो जाता है तो परमात्मा को मिलने में देवी नहीं कुछ लंकारी पती रावन का हाथ केलाश परवत के नीचे दब गया उसका कारण केवल इतना था कि विनाश काले विप्रीत बुद्धी आपको भी कथा में कहा कि बुद्धी भी रजस्वला हो जाती है काम नहीं करती साथ दिन उस बुद्धी को भगवान के सहरे पर छोड़ देना चाहिए जब तुम्हें लगे मन काम नहीं कर रहा तुम्हें लगे की चित्त काम नहीं कर रहा तुम्हें लगे कि अभी एहड़ाय मेरी बुद्धी काम नहीं कर रही तो समझ लो कि यह रजो धर्म में हो गई इसको भी पड़े रहें तो अब कोई नया काम अभी नहीं करें आभी थोड़ा सा रुको फिर सोच थे पर लंकापती रामण ने तो बड़ी जल्द बादी करी उपर से अगर विमान नहीं गया तो उसने केलास परवत को उठाने का विचार कर लिए और केलास परवत को ठाकर एक और रखने का विचार करा चिंगार दिया हात दब गए तब कुनमांगी भगवान देव दिव महादेव से जिस समय चिंगहड रहा ता उस समय पर जो साथ में रहने वाले थे वो भी भाग गए थे कोई बचाई का कोई नहीं प्शाओ के घड़ी में सब साथ देंगे पर कि मेरे बाबा दया करना में तेरे बरोसे हूँ आप सब दीना ना तू नहीं बोलेगा जित्ते बेठे उसाब इस लाइन को बोलना चाहिए बार बार बोलना चाहिए मेरे बाबा दया मेरे बाबा दयार मेरे तेरे बरोसे हूँ ना धर के ना परिवार के बरोसे मेरे बाबा दया करना मेरे तेरे बरोसे हूँ उसको सुकारना उसके बख्ती में उसके विश्वास में दू बना सब चले में रखा गया जब दुख का पहाड मनुष्य पर तूटता है तब सब छोड़ कर चले जाते हैं सब कौन साथ देगा कौन देगा एक गुजरात के कोई भाई ने पत्र लिखा है उस पत्र में उसने लिखा है कि मुझे लिखना भी नहीं आता मेरी भासा समझें ना समझें आस्क्रिम का ठेला लगाता है जिसने लिखा होगा वो अगर बेठा होगा तो दोनों हाथ हिला देना बाई पत्र ढूंडूंगा फिर पढूंगा पत्र ढूंडूंगा फिर पढूंगा तो कोई बेठा हो वो तो हाथ हिला देना आस्क्रिम का ठेला लगाता थै एक बार आस् रापिस लगा और फिर ठेले में लगाया फिर कर्जा हो गया कर्जा बढ़ते चले गया बढ़ते चले गया आख्री में करें क्या रोता बिलकता रोटी तक लोग खाने नहीं देते ठेला उठा कर ले गए रोड पर बेटकर सब्जी का समान बेचने लगा सब्जी का समान बेचते बेचते सब्जी की टोकरी भी उठा कर ले गए जिनका कर्जा देना था सब्जी की टोकनी भी उठा कर ले गए उसकी नहीं बचे जब भी वह कोई काम करदा जिसका कर्जा था वो उठा उठा कर ले ज कि करे तो करे क्या आख्री में कि उस कतार पर पहुच गया कि अब इस प्राणों को नहीं रखना तब उसकी पत्नी ने कहा कि एक बार पशुपती व्रत कर लेते हैं अगर बाबा चाहेगा तो कर जातो चुकाएगा कि स्रीवरवाला महराज केता रहता है करे तो सरी और बहुत प्रयास करा उसमें पत्र है यूश्यूपती ब्रत प्रारम करे शिवजी को जल चड़ाना प्रारम करा आउले के ब्रत्ष की पूजन चलू कर दी जो पहले तार्तिक महत्तम में बढ़न करें उसने पत्र में लिखा है गुरुजी दो सुम बार निकले कोई रोज निकल कर जाता था उसने देख लिया और उसने कहा मैं डलीया छुडवा देता हूं ठेला छुडवा क्रिपा से अस्क्रिम के चालगा शिवतक्र विश्वास भरोसा दड़ता छूटना नहीं चालगा आएगा दुख दुख की घड़ी होती है तो सब खीच लेते हैं लंकापती रावन का हाथ केलास के परवत में दब गया और केलास परवत में इसलिए दवा क्योंकि विनाश का ले विप्रिग वूद्धी इसको यहा अंधाजा था कि यहां संकर जी बैठे हैं महादेव बैटे हैं आसूरों से भगमान का कोई बेर नहीं था पर देवताओं का भीडता करते हैं अब जूटे कैसा प्राथना करी देव अधिदेव महादेव से प्रभु कृपा करिए मेरा हाथ परवत में दब गया है करुणा करिए महादेव सबसे जल्दी प्रसन्न होने वाले देव हैं एक लोटा जल चड़ाया और महादेव प्रसन्न हो जाते हैं इतनी सहज का इतनी सरल का मेरे महादेव को किसी देवता को जितना अपशब्द नहीं कहा जाता उतना अपशब्द महादेव को कहा जाता भगवान विश्णु को कोई आड़ा तेड़ा नहीं बोलता ब्रमा जी को कोई आड़ा तेड़ा नहीं बोलता इंद्र को कोई आड़ा कांत्रिक है बिद्याल करने वाला अगहोरी है अडभंगा है कर सम्षान में रहने वाला है बश्मरमाने वाला है कितने कितने शब्द महादेव को बोले जाते कितने शब्द उसके बाद भी कर पूर-गोरं उसके बाद भी शानत है उसे कोई मतलब नहीं कौन क्या बोल रहा है उसे कोई मतलब गोड़े के पीछे और पेशे वाले के आगे कभी मत चलना कभी भी लाग मार देते हैं जम के बोलो जे रख किसके पीछे नहीं चलना और किसके आगे नहीं चलना सीख के जाना है स्यूपुराण में से घोड़े के पीछे कभी मत चलना पेशे वाला बहुत करोणपती है उसके आगे मत चलना बहुत धनपती हो ज्यादा वेपार चल रहा हो खोब उसके पास में गा और पेसे वाले के आगे चलोगे कभी भी लात मार देगा पर मेरे महादेओ के साथ चलोगे तो जिन्दगी को तार देगा सेट जी सेट जी सेट जी सेट जी हमारे सेट जी दानवीर सेट जी करोड़पती सेट जी सेट जी करके कब तुम्हे लात मार देगा पटानी पड़ेगा री जी जी जाओं और गोड़ा के पीछे मत चलना गोड़ा भी कभी भी लात मार सकता है कभी भी अगर चलना तो मेरे महादेव के पत पर मेरे महादेव के मंदिर के द्वार पर मेरे शिव की चोखड पर चलना वो हाथ पकड़तर तार देगा मेरा महादेव कभी लात नहीं मारता तर शिवतत्व इसको कहते संकर का गुणगान इसको कहते वो बजन वो कीर्टन उस पर किया गया भरोसा फिर कहूंगा गोड़े के पीछे पेसे बाले के आगे मचंओगे लाक मार देंगे कभी महादेव के साथ चलना कभी लाथ नहीं मारेगा हाथ पकड़कर पार करे देगे गया काल अदीपती महाकाल राजा मेरा महादेव उसके साथ चलने का प्रयास करिए उसके साथ चलेंगे तो जीवन के सार्थक्ता होगी कार का संघार करने के लिए कार्थी के बाबा का इस्मर्ण हुआ जहिश्री ओंकाना बुले बंची शीवियों काना प्रमा वीश्रु से जाशिवे उनियुलिनात महाशिवे अर्दा के धारा ओमरे हरे हरे महादेव एकानन चतुनानन परचान तेरादेव भूले परचानन राजे अर्शासन गरुणासन गरुणासन तेरादेव वाहन साजे ओमरे हरे हरे महादेव दो मुझे चारे चतुन रहे हुटे दस उत्यांती सो ने बुले दस मुझे अंकी सोए बुले जी करूबने रखेता बुले बुटे माला लारी